साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 50 मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs की, जो कि संबंधित हैं HTML से। इसके पहले मैंने आप लोगों को CSS के इम्पॉर्टेंट MCQs की वीडियो प्रोवाइड कर दी है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो हमने आप लोगों को उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. साथियों, मैंने आप लोगों के लिए HTML की एक वीडियो क्रिएट कर दी है जो कि लगभग दो घंटे की है। हमने उसी दो घंटे में कंप्लीट HTML कवर की है जो कि आपकी सिलेबस में है। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग उस वीडियो को देखिए, क्योंकि अगर आप लोग उस वीडियो को देख लेंगे देन इसके बाद इस वीडियो को देख लेंगे तो आपके एग्ज़ाम में मैक्सिमम क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। ये मेरा आपसे वादा है। इसके अलावा मैंने आप लोगों को इसके पहले HTML के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं उसकी वीडियो प्रोवाइड कर दी है। उसे अब तक की लगभग दस हज़ार बार देखा जा चुका है। तो मैं चाहता हूं कि आप इन दोनों वीडियोस को देखें और साथ में इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, तो आपका HTML का पोर्शन पूरा कवर हो जाएगा। और मैंने आप लोगों को इन दोनों ही वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो लेट्स स्टार्ट. देखते हैं सेशन का पहला question and that is which attribute is used to provide an advisory text about an element or its content. वो कौन सा एट्रीब्यूट है जो कि किसी एलिमेंट या किसी कंटेंट की एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है? टूल टिप, DIR, टाइटल या फिर हेड। तो बिल्कुल सही है, अगर आपने टिक किया है option number C and that is title, तो इसमें क्या जाएगा? Option number C title is the correct answer. इसको यहाँ से ठीक, तो इसमें क्या जाएगा? टाइटल। अब बात ये आती है कि एडवाइजरी टेक्स्ट होता क्या है और जो टाइटल टैग है इसे कैसे यूज़ करना है। तो हम लेते हैं एग्जाम्पल। मैंने क्या किया, यहाँ से एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट किया और हमने यहाँ पर एक ले ली हेडिंग लाइक एच वन और मैंने यहाँ पर लिख दिया है न्यू आइडियाज़ YT। इसको हमने सेव किया। अगर मैं इसको ओपन करूँ ब्राउज़र पर तो आप देखेंगे कि यहाँ पर हेडिंग के रूप में आ चुका है and that is new ideas YT। अगर मैं इस टेक्स्ट के ऊपर, इस हेडिंग के ऊपर, इस एलिमेंट के ऊपर अपना माउस का कर्सर लेके जाऊंगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इस टेक्स्ट से, से संबंधित, इस एलिमेंट से संबंधित कोई भी एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है। अगर आप चाहते हैं कि जब भी कोई बंदा किसी पर्टिकुलर एलिमेंट के ऊपर माउस लेकर जाए तो उसको उस एलिमेंट के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड हो, तो इसके लिए आप लोग टाइटल टैग का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, इसी एच वन के अंदर एक टैग यूज़ किया एंड दैट इज़ टाइटल. मैंने यहाँ पे लिख दिया कि new ideas YT is a YouTube channel, YouTube चैनल। इसको हमने सेव किया। सेव करने के बाद हमने पेज को रिफ्रेश किया तो अभी आप देखेंगे कि जब मैं इस कंटेंट के ऊपर माउस का कर्सर लेके जाऊंगा तो यहाँ पर आपको एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पर लिख के आ रहा है new ideas YT is a YouTube channel. थोड़ा मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को चीज़ें और बेहतर तरीके से क्लियर हों। वन मिनट, आपको दिख रहा होगा यहाँ लिख के आ रहा है एक पट्टी में, तो इसको हम बोलते हैं टाइटल। तो इसमें क्या जाएगा, option number C title is the correct answer. Next, method is used to send from data as H T T P post. जब भी आप लोग फॉर्म क्रिएट करते हैं तो फॉर्म में आप जो भी डेटा यूजर से लेते हैं उसको H T T P server तक पहुंचाने के लिए आप किसका यूज़ करते हैं, यानी कि आप किस मेथड का यूज़ करेंगे अगर आप लोगों को उसे एच टी टी पी पोस्ट की तरह डेटा को ट्रांसफ़र करना हो सर्वर तक। तो उसके लिए जो फॉर्म टैग के अंदर आप यूज़ करते हैं attribute and that is method, तो इस मेथड की वैल्यू को आपको करना पड़ेगा पोस्ट। तो इसमें क्या जाएगा, option number B is the correct. Question number third, in H T M L five which of the following tag is used to initialize the document type. H T M L five में डॉक्यूमेंट का टाइप डिफाइन करने के लिए हम लोग कौन सा डिक्लेरेशन यूज़ करते हैं, option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। तो ध्यान दीजिए, जो आपको यहाँ पर दिख रहा है इनको हम लोग टैग नहीं बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं डिक्लेरेशन। तो जो आपका एच टी एम एल फाइव है उसमें हम लोग कुछ इस टाइप से डिक्लेरेशन यूज़ करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो हमने डॉक्यूमेंट क्रिएट किया था उसमें सबसे पहले एच टी एम एल फाइव का हमने डिक्लेरेशन किया था, डॉक टाइप एच टी एम एल। तो जो आप इस टाइप से लिखते हैं ये होता है एच टी एम एल फाइव का डिक्लेरेशन। तो इसमें क्या जाएगा, option number D, doc type H T M L is the correct answer. Next, H T M L is a protocol to describe web content. क्या एच टी एम एल एक प्रोटोकॉल है जो कि वेब कंटेंट को डिस्क्राइब करता है? और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। तो ध्यान दीजिए, जो एच टी एम एल है ये प्रोटोकॉल नहीं है। लोग ध्यान से पढ़ते नहीं और इसको टिक कर देते हैं ट्रू, तो ये ट्रू नहीं होगा, क्या होगा, ये फॉल्स होगा। क्यों? क्योंकि एच टी एम एल एक लैंग्वेज है ना कि प्रोटोकॉल। तो ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा false. Next five, how can you open a link in its own unique new new window. अगर आपने कोई लिंक क्रिएट किया है, आप चाहते हैं कि उस लिंक पर कोई क्लिक करे तो वो उस लिंक से संबंधित जो भी कंटेंट है वो नई विंडो में ओपन हो, तो इसके लिए आप क्या लिखेंगे, target new window, target new, target blank और टारगेट न्यू। और ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है। तो ध्यान दीजिए, जब भी आप लोगों को किसी भी लिंक को नई विंडो में ओपन करना हो तो उसके लिए आप यूज़ करते हैं टारगेट एट्रीब्यूट एंड उसकी वैल्यू अंडर स्कोर ब्लैंक। ध्यान दीजिए यहाँ पर होता है अंडर स्कोर ना कि हाइफन, तो इसमें क्या जाएगा ऑप्शन नंबर सी, टारगेट की value underscore blank. Next, H T M L is a language. जो एच टी एम एल है वो किस प्रकार की लैंग्वेज है? मार्कअप, प्रोसीजरल या फिर ऑब्जेक्ट या फिर नन। तो ध्यान दीजिए जो एच टी एम एल है ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, क्योंकि हम लोग इसमें एच टी एम एल को डिफाइन करने के लिए, एच टी एम एल एलिमेंट को डिफाइन करने के लिए मार्क यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा option number A, markup is the correct answer. जबकि जो सी लैंग्वेज है वो प्रोसीजरल ओरिएंटेड लैंग्वेज है, जबकि Python, Java, C plus plus ये सभी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next, which element represents pre formatted text. तो वो कौन सा एलिमेंट है जिसका यूज़ हम लोग प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट को डिस्प्ले करने के लिए करते हैं, यानी कि कंटेंट को प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट में शो करने के लिए करते हैं। मेन, D I R, D D या फिर प्री। तो ध्यान दीजिए इसके लिए आप यूज़ करते हैं प्री टैग। कौन सा? प्री टैग। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मान लीजिए आपने कुछ कंटेंट लिखा, लाइक हमने यहाँ पर लिखा राजा एंड इसके बाद डबल स्पेस यहाँ पे रानी, इसको हमने सेव किया, पेज को हमने किया रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो राजा रानी है एक ही लाइन में आ रहा है और इनके बीच में सिर्फ और सिर्फ एक कैरेक्टर का स्पेस है, जबकि हमने यहाँ पर राजा और रानी के बीच में दो लाइन का स्पेस दिया था। तो ये कंटेंट जो आपने यहाँ पर लिखा है एडिटर में, ये एज इट इज़ प्रिंट हो तो इसे हमें प्री टैग के अंदर लिखना होता है। तो हमने क्या किया, इसे प्री टैग के अंदर रख दिया, इसको हमने सेव किया एंड पेज को रिफ्रेश किया, तो आप देखेंगे कि जिस प्रकार से हमने यहाँ पर एडिटर में कंटेंट लिखा था सेम टू सेम आप लोगों को ब्राउज़र पे दिख रहा है। तो ये आपका होता है pre tag. Next question and that is eight. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक he होता है जो मुझे मोटिवेट करता है कि मैं आप लोगों को और बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड कराऊं। तो मुझे आशा है कि आपने वीडियो को लाइक किया होगा। Next and that is eighth, the tag used in H T M L to link it with other U R L is. अगर आपको एक कंटेंट से किसी यू आर एल को बाइंड करना है, यानी कि आप लिंक क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए कौन सा टैग यूज़ करेंगे, एच, ए, यू या फिर एल। तो ध्यान दीजिए इसके लिए आप यूज़ करते हैं एंकर टैग, यानी कि लिंक को क्रिएट करने के लिए एंकर टैग का यूज़ करते हैं। और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेसिकली आपसे पूछता है ट्रू फॉल्स में कि क्या ए का फुल फॉर्म एंकर होता है, तो आपको टिक करना है हाँ, ए का फुल फॉर्म एंकर होता है और इसकी हेल्प से हम लोग लिंक क्रिएट करते हैं। जबकि अंडरलाइन करने के लिए हम लोग यू टैग का यूज़ करते हैं, तो इसमें क्या आ जाएगा option number A is the correct answer. Next, By default ordered list items uses which number of sequence. By default जो ऑर्डर लिस्ट के एलिमेंट होते हैं वो मार्क के रूप में कौन सा सीक्वेंस यूज करते हैं, रोमन नंबर में वन, आई, जीरो वन या फिर वन। तो इसको करते हैं प्रैक्टिकली ताकि चीज़ें आप लोगों को और बेहतर से क्लियर हों। तो इसको हमने रिमूव कर दिया है। देन इसके बाद ओ एल टैग एंड इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक item and that is sorry control Z L I and हमने यहाँ पर लिख दिया है राजा। इसको हमने सेव किया, पेज को रिफ्रेश किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पर लिख क्या चुका है वन। तो आपने देखा कि जो ऑर्डर लिस्ट होती हैं बाय डिफ़ॉल्ट उनमें जो मार्क यूज़ होता है, बुलेट यूज़ होती है, वो होता है number and that is one. तो इसमें आप क्या आप टिक करेंगे, option number D is the correct answer. Next, the correct sequence of H T M L tags for starting a web page. Web page को स्टार्ट करने के लिए, यानी कि अगर आप कोई वेब पेज क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें एच टी एम एल टैग का सीक्वेंस क्या होता है। तो आपने देखिए लिया यहाँ पर कि सबसे पहले आता है एच टी एम एल टैग, फिर आता है हेड, देन इसके बाद टाइटल, देन इसके बाद बॉडी। तो H T M L, head, title and body, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के साथ में आप जाएंगे। तो इसमें आप टिक करेंगे option number C is the correct answer. Next, in H T M L what does a text area tag do. जो टेक्स्ट एरिया टैग है उसका क्या यूज़ है। तो बेसिकली टेक्स्ट एरिया क्या करता है, एक बॉक्स क्रिएट करता है जिसमें आप लोग कुछ भी टाइप कर सकते हैं। तो इसमें आप टिक करेंगे option number C, renders a box you can type in. Next and that is twelve, which tag insert a horizontal rule. कौन सा टैग हॉरिजॉन्टल रूल ड्रॉ करता है, इंसर्ट करता है। तो उसके लिए आप यूज़ करते हैं एच आर टैग। और जो एच आर टैग है ये एक एम्प्टी टैग है, किसी क्योंकि इसे आपको क्लोज नहीं करना होता है। अब ये हॉरिजॉन्टल रूल क्या होता है, कैसा दिखता है, आइए देखते हैं। तो हमने क्या किया, इसी राजा के जस्ट नीचे हमने क्या किया, एक हॉरिजॉन्टल रोड इंसर्ट कर दी। तो हमने यहाँ पर लिखा एच आर, इसको हमने सेव किया, पेज को किया रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक लाइन ड्रा हो चुकी है। तो जो ये आपको हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है इसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रूल, और इसके लिए हम लोग एच आर टैग का यूज़ करते हैं जो कि आपने देखा। अगर इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग यहाँ पर कलर एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number A H R is the correct answer. Next and that is thirteen, in H T M L on blur and on focus are event. तो बिल्कुल सही है, जो ऑन ब्लर है, ऑन फोकस है, ये सभी के सभी जावा स्क्रिप्ट इवेंट है। तो इसमें क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका true.
Next, which of the following is the correct for email link. अगर आप लोग एक ईमेल लिंक क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सा स्टेटमेंट लिखेंगे, और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिए। आपको सबसे पहले लिखना होगा एंकर टैग एंड इसके अंदर एक attribute and that is H R F, और यहाँ पर आपको लिखना होगा मेल टू एंड इसके बाद जो भी मेल एड्रेस है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। बेसिकली ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में ट्रू फॉल्स में कई बार आ चुका है, तो इसमें क्या जाएगा, option number A, A H R E F mail to and इसके बाद email address. Next and that is 15, who is known as the father of world wide web. W W W के पितामह के रूप में किसे जाना जाता है? तो आपको आंसर टिक करना है टिम बर्नर्स ली। कौन? Tim Berners Lee. Basically Tim Berners Lee को हम लोग एच टी एम एल के प्राथमिक लेखक के रूप में भी जानते हैं। तो इसमें क्या जाएगा, option number D. Next, block elements are normally displayed without starting a new line. क्या ब्लॉक एलिमेंट नॉर्मली बिना लाइन स्टार्ट किए डिस्प्ले होते हैं? तो ध्यान दीजिए, जो ब्लॉक एलिमेंट हैं वो विदाउट नहीं बल्कि विद न्यू लाइन स्टार्ट होते हैं। क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है विद आउट, तो इस केस में आप टिक करेंगे फॉल्स, क्योंकि अगर यहाँ पर लिखा होता विद तो ये आपका ट्रू होता। तो इसमें क्या जाएगा, option number A false is the correct answer. Next, method is used to send from data as U R L variable. वो कौन सी वैल्यू है जो हम लोग मेथड के साथ में यूज़ करेंगे तो जो डेटा है वो एज आ यू आर एल जाएगा, यानी कि वैल्यू और की की फॉर्म में जाएगा। तो इसके लिए आपको मेथड की वैल्यू करनी होगी गेट। क्या करनी होगी, गेट। तो इसमें क्या जाएगा, option number A is the correct answer. Next, input is a, तो इनपुट क्या है, तो इनपुट एक एम्प्टी टैग है, ना कि फॉर्मेट टैग। तो इसमें क्या जाएगा, option number B an empty tag. Next, a program in H T M L can be rendered and read by. जो एच टी एम एल का प्रोग्राम होता है उसे कौन रेंडर और रीड करता है, वेब ब्राउजर, सर्वर, इंटरप्रीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो भी आप लोग वेब पेज क्रिएट करते हैं, मान लीजिए आपने क्या किया, एक वेब पेज क्रिएट किया जिसका नाम है check dot H T M L, तो इसको ओपन हमने कहाँ पे किया है, ब्राउजर में। तो इसका आंसर क्या आएगा, option number A web browser. Next, choose the correct H T M L tag for the smallest size heading. और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप लोगों को किसी भी एच टी एम एल हेडिंग का साइज सबसे छोटा रखना है तो उसके लिए आप एच सिक्स इस टैग का यूज़ करेंगे, जबकि ग्रेटेस्ट हेडिंग के लिए, लार्जेस्ट हेडिंग के लिए आप लोग एच वन टैग का यूज़ करते हैं। और जो एच टी एम एल है इसमें आपकी सिक्स लेवल की हेडिंग पाई जाती हैं, H one, H two, H three, H four, H five और एच सिक्स। एच वन सबसे बड़ी, एच सिक्स सबसे छोटी। Next, a much better approach to establish the base U R L is to use the.
अगर आप लोगों को एक बेस यूआरएल इस्टेब्लिश करनी है, स्थापित करनी है, तो उसके लिए आप किस टैग का यूज़ करेंगे? हेड, बॉडी, बेस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए आप यूज़ करेंगे बेस टैग का। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C. Next, the HTML tags that create a table header are, वो कौन सा एचटीएमएल टैग है जो कि टेबल के लिए हेडर क्रिएट करता है? तो आप जानते हैं कि T R, T H, T D ये तीनों ही टैग हम लोग टेबल टैग के अंदर यूज़ करते हैं और टेबल की हेडिंग को डिफाइन करने के लिए, हेडर को डिफाइन करने के लिए हम लोग टी एच टैग का यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number C, T H is the correct answer. Next, apart from B tag what other tag makes text bold. B tag के अलावा और कौन सा टैग है जिसकी हेल्प से हम लोग टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं? तो आपका आंसर आएगा and that is strong tag. और ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है। जो बोल्ड है इसका अल्टरनेटिव स्ट्रॉन्ग है, तो उस केस में जो इटैलिक करने के लिए हम लोग आई टैग यूज़ करते हैं उसका अल्टरनेटिव क्या है? तो आपको टिक करना है एंगल ब्रैकेट के अंदर ई एम। जिस प्रकार से बी का अल्टरनेटिव स्ट्रॉन्ग है उसी प्रकार से आई टैग का अल्टरनेटिव ई एम है। वहीं यू टैग का अल्टरनेटिव इंसर्ट होता है, अंडर वो सॉरी इंस होता है, यानी कि एंगल ब्रैकेट के अंदर आई एन एस जिसको बोलते हैं इंसर्ट। तो question number 24, graphics defined by S V G is in H T M L format. S V G के द्वारा जो ग्राफिक्स डिफाइन की जाती हैं उसका फॉर्मेट क्या एच टी एम एल होता है? तो जी गलत। क्यों? क्योंकि उसका फॉर्मेट एक्स एम एल होता है, ना कि एच टी एम एल। और जो एक्स एम एल है इसका full form extensible markup language होता है, क्योंकि इसका फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। तो ये क्या हो जाएगा? ये फॉल्स हो जाएगा। Next and that is 25, add border to a table, border attribute is specified in which tag. अगर आप लोगों को टेबल में बॉर्डर ऐड करना है तो जो बॉर्डर एट्रीब्यूट है उसे आप कहाँ पर लिखेंगे? टी आर टैग के अंदर, टेबल टैग के अंदर, टी एच टैग के अंदर या फिर बॉडी टैग के अंदर। तो ध्यान दीजिए जो बॉर्डर एट्रीब्यूट है उसे आपको टेबल टैग के अंदर लिखना होगा। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, table is the correct answer. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Next and that is 26, how can you make a bulleted list with number. अगर आपको एक बुलेटेड लिस्ट क्रिएट करनी है यानी जिसमें बुलेट के रूप में नंबर आएगा, तो उसके लिए आप किस लिस्ट का यूज़ करेंगे? डी एल लिस्ट का, ओ एल लिस्ट का, लिस्ट या फिर यूएल लिस्ट। तो बिल्कुल सही है। यहाँ पर बात आई है बुलेट विद नंबर, यानी कि यहाँ पर सीक्वेंस रहेगा, ऑर्डर रहेगा, तो उसके लिए आप यूज़ करेंगे ऑर्डर्ड लिस्ट का। किसका? ऑर्डर्ड लिस्ट का, जिसको हम लोग बोलते हैं ओ एल टैग। अगर पूछता कि विद डिस्क या फिर विद सर्कल, तो इस केस में आप टिक करते यूएल, यानी कि अनऑर्डर लिस्ट, यानी कि वो जो लिस्ट के आइटम रहेंगे उसमें सीक्वेंस नहीं रहेगा, ना तो ए बी सी डी का, ना तो वन टू थ्री का, या फिर रोमन नंबर का, तो उसको हम बोलते हैं अनऑर्डर लिस्ट। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B. Next, W I S I W I G, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? और ये एक इम्पॉर्टेंट फुल फॉर्म है एच टी एम एल के चैप्टर से। तो जो W I S I W I G है, इसका फुल फॉर्म होता है what you see is what you get. तो इसमें आप टिक करेंगे, देखिए तो यहाँ पर option number A is the correct answer, what you see is what you get. Next, and that is 28, which tag insert a line horizontally on your web page. शायद ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है तो आपको इस 28 क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना है। Next 29, correct H T M L tag for largest heading. तो लार्जेस्ट हेडिंग के लिए आप यूज़ करेंगे एच वन टैग, ना कि एच सिक्स। एच वन होता है लार्जेस्ट के लिए, जबकि एच सिक्स होता है स्मॉलेस्ट के लिए। Next, which of the following tag is used to define options in a drop down selection list. अगर आप कोई drop down selection list create कर रहे हैं तो उसमें ऑप्शन को डिफाइन करने के लिए आप किस टैग का यूज़ करेंगे, सेलेक्ट, लिस्ट, ड्रॉप डाउन या फिर ऑप्शन। तो इसको हम करते हैं प्रैक्टिकली ताकि आपको चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएं। फॉर एग्जांपल हमें क्या करना है, एक ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करनी है जो कि रहेगी सिलेक्शन वाली। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सेलेक्ट टैग का यूज़ करेंगे एंड इस टैग के अंदर जो ऑप्शन है उसको डिफाइन करने के लिए हम लोग ऑप्शन टैग का यूज़ करेंगे। मैंने कर दिया है कानपुर, इसके बाद मैंने कर दिया है उन्नाव, ठीक है, इसके बाद मैंने कर दिया है लखनऊ, लखनऊ, ठीक है। इसको हमने सेव किया, पेज को हमने किया रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या आ चुकी है, ड्रॉप डाउन लिस्ट आ चुकी है, कानपुर, उन्नाव, लखनऊ। तो इन ऑप्शन को डिफाइन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ऑप्शन टैग का यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number D, option is the correct answer. Next, what should be the last tag in only any H T M L document में। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में सबसे लास्ट टैग कौन सा होता है, हेड, एच टी एम एल, title या फिर डॉक्यूमेंट। तो आपने देखा कि जो ये आपका एच टी एम एल डॉक्यूमेंट है इसमें सबसे लास्ट टैग कौन सा है, तो जो आपने एच टी एम एल क्लोज किया है यही सबसे लास्ट टैग होगा। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number B is the correct answer. अब बात यहाँ पर आई है एच टी एम एल की, तो आपको एच टी एम एल से संबंधित कुछ बातों को ध्यान रखना है। सबसे पहले पूछ सकता है कि जो एच टी एम एल है इसके प्राइमरी अथर कौन है, तो आपको आंसर टिक करना है टिम बर्नर्स ली।
एंड इसके बाद जो HTML टैग है इसको हम लोग बेसिक फंडामेंटल ब्लॉक कहते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है कि बेसिक फंडामेंटल ब्लॉक के रूप में किसे जाना जाता है, तो आपको टिक करना है HTML टैग्स को। वहीं जो HTML टैग है जो कि आप देख पा रहे हैं, इसको हम लोग रूट टैग बोलते हैं HTML डॉक्यूमेंट का, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जो भी टैग होते हैं उसे हम लोग एंगल ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं। जो ये आप देख पा रहे हैं इस लेस देन ग्रेटर देन, इनको हम बोलते हैं एंगल ब्रैकेट, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next 32, the tag used in HTML to link it with other URL is, तो ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है और आपको इसका आंसर कमेंट करना है। Next, HTML is what type of language, तो जो HTML है ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, तो इसमें आप क्या टिक करेंगे, option number B markup is the correct answer. Next, HTML tags define, जो HTML टैग हैं वो क्या डिफाइन करते हैं, the data type of element of document, document में जो एलिमेंट हैं उसका डेटा का प्रकार, या फिर presentation of specified elements of a document, कि डॉक्यूमेंट में जो एलिमेंट है उसको कैसे प्रेजेंट करना है। तो जी बिल्कुल, जो टैग है वो डिफाइन करता है कि जो डॉक्यूमेंट है उसमें जो एलिमेंट हैं उन्हें किस प्रकार से स्पेसिफाई करना है। जैसा कि हमने कहा था कि जो ये कानपुर है, उन्नाव है, लखनऊ है, इसे आपको as a selection drop down की तरीके प्रेजेंट करना है। तो ये काम कौन कर रहा था, ये काम कर रहा था टैग। तो इसमें क्या जाएगा, option number B. Next, which attribute used for body background colour, और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, क्वेश्चन है सॉरी। तो जब भी आप लोगों को बॉडी का बैकग्राउंड कलर चेंज करना हो तो इसके लिए आप लोग बीजी कलर इस एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आप देख पा रहे होंगे कि जो ये डॉक्यूमेंट है इसका बैकग्राउंड कलर कुछ भी नहीं है, मुझे इसका कलर सेट करना है तो मैं इसके लिए बॉडी के अंदर जाऊंगा और लिखूंगा बीजी कलर और इसकी वैल्यू मैं कर देता हूँ फॉर एग्जांपल, अ, येलो। तो इस केस में क्या होगा, जो बैकग्राउंड कलर है बॉडी का वो हो जाएगा येलो। इसको हमने किया रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर बैकग्राउंड कलर अप्लाई हो चुका है। तो इसमें क्या जाएगा, option number A BG colour is the correct answer. Next, HTML tags are case sensitive. तो ध्यान दीजिए जो HTML टैग्स हैं वो केस इनसेंसिटिव होते हैं, ना कि सेंसिटिव। तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स। अब बात ये आती है कि जो केस सेंसिटिव है इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये है कि जो HTML के टैग हैं उसे आप लिखें स्मॉल लेटर में या फिर लिखें कैपिटल लेटर में, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने क्या किया है, यहाँ पर जो बॉडी टैग है उसको हमने कर दिया है कैपिटल लेटर में, तो इसको हमने सेव किया, पेज को किया हमने रिफ्रेश तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कोई भी चेंजमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि जो एच टी एम एल है वो केस सेंसिटिव नहीं है। नेक्स्ट, टैग्स एंड टेक्स्ट, यहाँ पे क्या होगा? Text. Tags and text that are not directly displayed on the page are written in. तो वो कौन से टैग या फिर टेक्स्ट हैं जिसे आप लोग डायरेक्टली पेज पर डिस्प्ले नहीं करना चाहते हैं, तो आप उस टैग या फिर टेक्स्ट को कहाँ पर लिखेंगे? तो इसके लिए आप उस टैग या टेक्स्ट को लिखेंगे हेड टैग के अंदर। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A, head is the correct answer. Next, apart from I tag, यहाँ पे कर लीजिए आप आई टैग। अब apart from I tag what other tag make text italic. इसको थोड़ा चेंज कर देते हैं, क्वेश्चन रिपीट हो रहा बार बार। इटैलिक, इटैलिक हो गया यहाँ पे, इटैलिक। तो पहला ऑप्शन है इटैलिक, दूसरा है आई, तीसरा है एम्फेसिस, चौथा है यू। तो ध्यान दीजिए, इटैलिक के अलावा आप लोग एम्फेसिस टैग से भी टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C, E M is the correct answer. Next, how to define hyperlink to open new page in H T M L. अगर आप लोग किसी लिंक को नए पेज में ओपन करना चाहते हैं, नई विंडो में ओपन करना चाहते हैं, तो आप उसके लिए क्या स्टेटमेंट लिखेंगे? तो बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले एंकर टैग, इसकी वैल्यू जो इसका एट्रीब्यूट है एच आर ई एफ, इस एच आर ई एफ में आप स्पेसिफाई करेंगे उस लिंक को जिसे ओपन करना है, जिस लिंक को ओपन होना है। एंड इसके बाद आप यहाँ पर डिफाइन करेंगे टारगेट और उसकी वैल्यू ब्लैंक, यानी कि option number B is the correct answer. तो बेसिकली जो एग्जामिनर है वो आपसे सिर्फ और सिर्फ पूछना चाह रहा था कि आप टारगेट की वैल्यू क्या करेंगे, तो आपको आंसर टिक करना है underscore blank. Next and that is 40, what is H T M L element to bold a text. Text को बोल्ड करने के लिए कौन सा टैग यूज़ करेंगे? तो बिल्कुल सिंपल है, आप यूज़ करेंगे बोल्ड टैग का। Next, how to, how to in, sorry B tag का, option A. Next, how to insert an image in H T M L. अगर एच टी एम एल में आप इमेज इंसर्ट करना चाहते हैं एच टी एम एल के थ्रू, तो उसके लिए आप कौन सा टैग यूज़ करेंगे? तो सबसे पहले आप यूज़ करेंगे I M G tag and इसके अंदर एक attribute and that is S R C, जिसका फुल फॉर्म होता है सोर्स, और इसकी वैल्यू को आप यहाँ पर डिफाइन कर देंगे, यानी कि जो भी इमेज है उसका पाथ आप यहाँ पर देंगे। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number D is the correct answer. Next, which of the following is the container for T R, T H and T D. आपको बताना है कि टी आर, टी एच और टी डी जो ये तीनों टैग हैं ये किस टैग के अंदर लिखे जाते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि आप इन टैग का यूज़ डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं, इसे आप लोग टेबल टैग के अंदर रखते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B Table is the correct answer. Next, Firefox uses rendering engine. जो फायरफॉक्स है वो किस रेंडरिंग इंजन का यूज़ करता है? तो आपको ध्यान रखना है वो है जैको। क्या है? जैको, यानी कि option number B is the correct answer. Gecko is the correct answer. जो जैको है इसे माइक्रोसॉफ्ट फाउंडेशन और सॉरी मोजिला फाउंडेशन और मोजिला कारपोरेशन के द्वारा डेवलप किया गया है, जो कि फ्री और ओपन सोर्स रेंडरिंग इंजन है। तो इसमें क्या जाएगा? Gecko is the correct answer. Next, and that is 44, in which year H T M L was first proposed. सबसे पहले एच टी एम एल किस साल प्रपोज की गई थी? 1990, 1989, 2008 या फिर 1957। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले 1990 में, किसमें? 1990 में एच टी एम एल प्रपोज की गई थी। तो ये आपको ध्यान रखना है। Next, what tag is used to display a picture in a H T M L tag, H T M L page? तो उसके लिए आप यूज करते हैं आई एम जी टैग का। Next, the special formatting code in H T M L document used to present content are tag, attribute, value या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप जानते हैं कि जो भी कंटेंट है उसे किस प्रकार से फॉर्मेट करना है, इसके लिए आप यूज़ करते हैं टैग। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A, tag is the correct answer. Next, X M L is a, जो एक्स एम एल है जिसका full form extensible markup language है, ये क्या है? Super set of H T M L. तो बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि एच टी एम एल का सुपर सेट हम लोग बोलते हैं मार्क डाउन लैंग्वेज को। किसको? Mark down language H T M L का सुपर सेट है, जबकि जो एस जी एम एल है वो एच टी एम एल का सबसेट है। तो ये आपको दोनों पॉइंट ध्यान रखने हैं, क्योंकि ये तीनों पॉइंट एक्स एम एल का फुल फॉर्म, एच टी एम एल का सुपरसेट और एच टी एम एल का सबसेट, ये तीनों क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पर बात आई है एक्स एम एल के बारे में, तो जो एक्स एम एल है इसका full form extensible markup language होता है। Next, which of the following is not an attribute of form tag. इनमें से कौन सा एट्रीब्यूट है जो कि फॉर्म टैग का नहीं है? एक्शन, मेथड, नेम या फिर यूआरएल। तो ध्यान दीजिए, फॉर्म टैग के अंदर आप लोग एक्शन, मेथड, नेम इनका यूज़ करते हो, बट जो यूआरएल है इसका यूज़ आप फॉर्म टैग के साथ में नहीं करते हो। तो इसमें क्या जाएगा? Option number D, URL is the correct answer. आपको बताना है, क्या बताना है कि वेब की लैंग्वेज कौन सी है, H T M L, C, C plus plus या फिर पाइथन। तो इसका आंसर आपको कमेंट करना है कि वेब की लैंग्वेज कौन सी है, H T M L, C, Python या फिर C plus plus. Next, which tag, which H T M L tag is set to define a client side script such as the JavaScript. अगर आप लोग अपने कोड में, अपने एच टी एम एल कोड में client side language like JavaScript को इंक्लूड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप जावास्क्रिप्ट का कोड किस टैग के अंदर लिखेंगे? तो इसके लिए आप यूज़ करेंगे स्क्रिप्ट टैग, यानी कि स्क्रिप्ट टैग के अंदर आप लोग जावास्क्रिप्ट का कोड लिखेंगे। देन इसके अलावा अगर पूछता है सी एस एस के बारे में, तो जो सी एस एस का कोड है उसे आप लोग स्टाइल टैग के अंदर लिखते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आपको बताना है कि हेड टैग के अंदर कौन-कौन से टैग हम लोग लिख सकते हैं, जैसे कि आपका स्क्रिप्ट हो गया, टैग स्क्रिप्ट हो गया, स्टाइल हो गया, लिंक हो गया। तो इसी प्रकार से आपको बताना है किसी पांच उन टैग के बारे में जो हम लोग हेड टैग के अंदर रखते हैं। नेक्स्ट एंड दैट इज 50 और इस, इस सेशन का last question, which of the following attribute is used to provide a unique name to an element, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप कोई वेब पेज क्रिएट कर रहे हैं, उसमें किसी एलिमेंट को यूनिकली डिफाइन करना है पूरे उस वेब पेज में, तो इसके लिए आप यूज़ करेंगे आईडी एट्रीब्यूट का। किसका? आईडी एट्रीब्यूट का। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, ID is the correct answer. और आप लोगों को इसको, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना है, tag to add a row to a table, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके पास कोई डाउट रह गया है तो आप उसे कमेंट कर दीजिए, हम लोग उस डाउट को अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग एग्जाम देने से पहले इस वीडियो को देखिए, तो जो एच टी एम एल का डर है आपके अंदर वो कंप्लीट कंप्लीटली ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हमने आपको इस क्लास में जो भी आपके स्लैब, जो भी आपका सिलेबस है उसमें जो भी टॉपिक्स हैं हमने इसमें बहुत ही आराम से कवर किया है, एक एक चीज़ को हमने समझाने का प्रयास किया है। तो आप लोग इन दोनों वीडियोस को देखिएगा, मैंने आप लोगों को इन दोनों वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो गाइस, जय हिंद, जय भारत, वंदे।